हे गाइज नमस्कार मैं हूं मनीश कुमार और आज मेरे साथ है बबलु भाई तो देख लीजिए बबलु या बबलु भाई और आज हम जा रहे हैं रिलाइंस डिजिटल कि नेटर खरीदना है तो चली शुरू करते हैं कि नेटर खरीजिए के साथ हम लोग आगा है रिलाइंस डिजिटल यही है न विशाल मेगावाट ट्रेंड्स और यह हमारा है रिलाइंस डिजिटल तो सुलते हैं हम थेटर लेना है भी तो सुलते हैं तो सुलते हैं अप लड़ दो दो दोडना है न विच्छ दो इसको हम लेने वाले हैं यहां आज मेरा डिलिवरी है तो देखे चिक रहां करें तो यह यहां पर आ चुका है हमारा यामा लोग और देखें अभी खोल रहा है यहां पर इसका पैकेजिंग देख के हमको लग रहा है कि कितना मतलब से जवर्दस्त जो अगर आप कहीं भी इसको कैरी किया जा सकते हैं अगर इसके अंदर से इसको कुछ नहीं हो सकते हैं और इसी के साथ आपको यह भी देखने को यहां पर देखे यह रीमोट आ गया है यह आपका बाईसटी होम olabilir कर दबाए यह क्या है यह यह इसमें हुम थेटर में ऐसम भी दिया गया इसके लिए यह आपका केवल है अंटीना है यह अंटीना हो गया और इसके साथ है आपका और यह बायर है जो आपको वोम थेटर इंस्टॉलेशन में काम आएगा कौन सा आप मतलब साउंड कौन सा क्वालिटी आप कहां लगाना चाह रहें यह बायर उसी में आपका सब बूफर है गाईज यह देखे इसका जो बास पर्डूस करता है गजब के बास पर्डूस करता है यही सब बूफर की साउंड मिलता है सुनने के लिए यह इसी सब बूफर के वज़ा से मिलता है यह है आपका दो राइट साइड का स्पीकर और दो लेप साइड का स्पीकर है टोटल चार स्पीकर है और यह आपका सेंटर का स्पीकर है जो सेंटर में रहता है और यह सारे जितने भी स्पीकर है ऊपका प्लास्टिक का ही है पहले तो हुम थेतर आता है उसमें अं लकड़ी का भी मिलता था मगर आज टेक्निलोजी इतना बढ़ गया है इतना आगे निकल गया है कि असकल प्लास्टिक के भी अगर होते है उसमें स्पिकर तो अच्छी quality के साउंड निकल ये आपका बीच में जो इसको बिंद रेसीवर बोल सकते हैं जो हम लोग अपने वाछा में ऑपिलिफायर बोलते हैं मगर यह में इस ही में ये आपको अठी कर सकते हैं हैं अचयर्ण कोई परवल हैं अखरें बीच इसके लिए इसके लिए आपका 3.5 5 mm jack है इसे audio input करके इसी से हमारा quality और सबसे बड़ा बात यह है कि जो आप 18-40 खरिते हैं या महां के इसमें आपको एक चीज जो देखने को मिलेगा technology जो और सब बूफर में नहीं मिलता है और वो है technology जो अकसर हम लोग cinema घरों में देखते हैं cinema घर जब भी मतलब cinema hall में जाते हैं तो वहां पर जो आपका eco का sound आता है जो हर एक साइड से आपको इस सेंटर से भी आता है बारिश हो रही है पीछे से भी आता है वो इस टेकनोलोजी यामा बाइस्टी आपको देखने को नहीं मिलेगा तो गाइस देखिए इसका quality बहुत है अगर आपका बजट है आपका 31 से 31,000 रुपया के बीच में अगर आपका बजट है तो आप यह 1840 खरी सकते है तो हम बता रहे हैं कि अब इसको घर पे ले जाकर टेस्टिंग करेंगे और जो घर पे ल अब इसको घर पे जाके ओपन करेंगे घर पे सेट अप करेंगे तो पहले एक और बजा कर देखेंगे तो गाइस हम जैसा बोले थे कि घर पे टेस्ट करेंगे अब हम आ चुके हैं अपने घर पे और अब यह सारा निकाल रहा है हम इसका receiver है स्पीकर है आप कुछ दिर में तो गाना बजा के भी देखेंगे क्वालिटी बट ज्यादा इस पर हम गाना नहीं बजाएंगे क्योंकि यूट्यूब चैनल पर डाल रहा है तो यह copyright का क्लेम आ सकता है गाने का इसलिए गाना ज्यादा नहीं बजाएंगे बट कुछ म्यूजिक है जो आपको बजा के चेक करके दिखाएंगे जितना में आप समझ सकते हैं कि BST 1840 खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए जहां तक अभी तक हम देखे हैं अभी तक जितना भी हूम थेटर देखे हैं खास करके 5.1 हूम थेटर इसमें सबसे बढ़ियां बेस्ट क्वालिटी का हमको यहीं लग जो आपका इसमें जो टेक्निलोजी बता है डी एसपी टेक्निलोजी होता है जो अक्सर सिनेमा घर में रहता है वो चीज देखने को सिर्फ यह 1840 में आपको यामा मिलेगा और किसी भी इस बजट के सोनी का ले ले लेजिए किसी में होम थेटर में यह मतलब की क्वालिटी नहीं दिया गया है पूरा सेट अब हो गया है कि नोशन फिल्द आप विट अमोशन एंगर एंगर इन पोशन रविट अन्लाइक लोशन आइक फिल इस ओकिन रियोप इन इसकार्स आप वोकें आपकेंट मोव उन्टिला लाग गो आई फिल सो लॉस्ट नेवराद होम I can't move on till I let go I can't move on till I let go I feel so lost Never at home Need to be strong every breath Cause I can't move on till I let go झाल आदिए नहीं है झाल झाल